श्री गनेशा या नमाहा नमस्कार दोस्तो दोस्तो ये राशी फल चंद्रा राशी पर आधारित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्थिति ले कर आती है इस वजे से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज के जीवन को इच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे हैं दोस्तों इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में पराक्रम स्थान से गोचर करेंगे यानि चंद्रमा 3rd house में रहेंगे जो आपके पराक्रम में बढ़ुत इस समय में उन लोगों को सबसे ज़्यादा होने वाला है जो अपना व्यापार छोटी छोटी यात्राएं से करते है यानि उन्हें व्यापार करने के लिए छोटी छोटी यात्राएं करनी पड़ती है इस समय में यात्राएं होने के योग बन रहे है खास करके छोटी यात्रा आपको लाबकारी सिद्ध होगी दोस्तो इस दिन भाग्य का साथ भी आपको जरूर मिलेगा जी हाँ भाग्य इस समय में आपके साथ रहेगा चंद्रमा इस दिन नवम भाव को देख रहे है चंद्रमा की नवम भाव पर दुष्टी होने से दिन आप के लिए भाग्य शाली रहने वाला है लेकिन चंड्रमा पराक्रम क्षेतर में गोचर कर रहे हैं उस वजहे से आपको लगए से काम करना पड़ेगा और मेहणद भी कापी करनी पड़ सकती हैं व्यापारियों को इस समय में निवेश करने के लिए ये समय बहुत बढ़िया रहेगा निवेश कर सकते ह इस समय में निवेश करने से अच्छा लाब होने की संभावना रहेगी इस समय में आप धार्मी कृत्ति के नजर आओगे धर्मकर्म के काम में आपकी रुची बढ़ेगी आपके घर में भी कोई धार्मी कार्य संपन्न होने की संभावना है अगर आप विदेश जाना चाहते ह विदेश जाने का सोच रहे है तो ये समय आपके लिए शुब रहेगा विदेश जाने की प्लानिंग इस समय में आप कर पाओगे इस समय में अगर आपके छोटे भाई बहन हैं तो उनके साथ आपके रिष्टे और अच्छे बनेंगे जी हाँ उनके साथ कोई अनबन थी तो वो तो पूरी तरे से समाप्त हो जाएगी और आपके रिष्टे और अच्छे बनेंगे एक दुसरे के प्रती प्यार बढ़ेगा भाई बहन एक दुसरे को सपोर्ट करते हुए नजर आएगे एक दुसरे के प्रती प्यार बढ़ेगा अगर कोई पुरानी अनबन थी तो व पूछ नहीं मिलने वाला, इस समय में स्टूडंस जितना अधिक परिश्रम करेंगे उतने अच्छे रिजल्ड्स लाप आएगे, जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा स्टूडंस के लिए समय वैसे वैसे अच्छा होता जाएगा, स्टूडंस को इस समय में कोई बड़ा करने के लिए समय का अच्छा उपयोग करें इस समय में नए रिष्टे बन सकते हैं और पहले से बने हुए रिष्टे और मजबुत बनेंगे जो लोग अविवाहित हैं उन्हें भी अच्छे रिष्टे आने की इस समय में संभावना रहेगी समय का अच्छा उपयोग जरूर क इस दिन हरे रंग का इस्तिमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और पांच अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तो ये राशी फल चंडर राशी पर आधारित है लेकिन कभी-कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजीशन कुछ इस तरह क होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्गदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छ रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे नमस्कार दोस्तो व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफल प्रता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों ह रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरप एक अजीव सा घेरा बना कर र जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं। अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उनें रखे साप सुत्रा रखे जूते चप्पलों को उनकी जगए पर कुछ इस तरह से रखे को देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीज़े देखने में अच्छी लग रही है तो फि हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप रखें क्लीन रखें साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मौजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला, इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मौजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं हो आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मौजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमा आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते हैं क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदला करता हरा तो से जा कर्ता है क्या दो डीजों में थ bzw. टरो ज्यों को थेती हैं आर को बाता है 방법 क्यां में में पहाव़ता है जैसा बदलावाव जित करता है foundational कै उस करता है